हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हरप्रीत और स्वागत करता हूं मैं आपका AgriStar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं syllogism। Syllogism आज के दिन सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और ईजीएस्ट टॉपिक माना जा रहा है, क्योंकि इसके अंडर जो आते हैं पाँच मार्क्स हमारे पक्के बन जाते हैं। ठीक है, पाँच मार्क्स तो एक ही बहुत होता है यार कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में। ठीक है, ये तो फिर भी पाँच नंबर के इसमें इसके सम आएंगे। तो हमारे पाँच नंबर पक्के करने के लिए अगर हमारा syllog का बेसिक फाउंडेशन स्ट्रॉन्ग होगा तो syllog बहुत ही ईजीएस्ट और सिंपलेस्ट, ठीक है, सिंपलेस्ट टॉपिक है रीजनिंग का। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज syllogism की। ये है क्लास वन। दोस्तों, आपको मैं बता देता हूँ, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको syllogism का बेसिक समझा देता हूँ क्या होता है syllog। Syllogism में क्या होता है, आपको स्टेटमेंट्स दिए होते हैं, कंक्लूजन दिए होते हैं। ठीक है, मान लीजिए एक मिनट, syllogism में ऐसे आपको मान लीजिए स्टेटमेंट दिया गया है और साथ में उसके कंक्लूजन दिए जाते हैं। एक से दो स्टेटमेंट्स होते हैं, एक से दो कंक्लूजन होते हैं, जो हमने स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग देखना होता है कि वो ट्रू है और नहीं ट्रू है। हम क्या करते हैं, स्टेटमेंट को एक वेन डायग्राम के ज़रिए रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे उसने स्टेटमेंट मान लीजिए दे दी, सम ट्रक्स आर कार्स। बहुत ही इजी है, तो आप ध्यान से सुने और साथ में कॉपी पेन रख लीजिए, नोट करते जाना। ठीक है, जो जो मैं आपको बताऊंगा बहुत इंपॉर्टेंट ही होगा। ठीक है, टू द पॉइंट बताऊंगा, ऐसा नहीं है भी फालतू सारा इतना सारा बता दूं आपको कुछ समझ नहीं आए। मैं वो ही बताऊंगा जो इम्पोर्टेंट है। ठीक है, आज हम बेसिक्स टाइप करेंगे। ठीक है, बेसिक्स से शुरू करते हुए हम ऊपर तक जाएंगे। ठीक है, तो मैं आपको बता देता हूँ स्टेटमेंट कैसे होते हैं। Some trucks are car, all cars are auto, some auto are bus, no buses are rickshaw, ऐसे करके कुछ स्टेटमेंट दिए गए, गए होते हैं। ये तो टाइप एक है, ठीक है, और इसका हमें बनाना है diagram. Some truck, some truck ऐसे मान लीजिए ये ट्रक है और सम ट्रक क्या होंगे, कार होंगे, ठीक है। All cars are auto, all cars are auto, ठीक है। जब हमें सम दिया है तो सम ऐसे बनता है, ऑल दिया है सपोज ऑल लिखा हुआ है तो एक गोला के उसके अंदर ऐसा बन जाएगा, ठीक है। सम ऑटोज आर बसेस, ये भी सम ऑटो क्या है, बसेस होंगे। नो बसेस आर रिक्शा, कोई भी बसेस रिक्शा नहीं होंगे। ये क्या हो रहा है, एक मिनट गाइस, हम्म लगता है कुछ प्रॉब्लम आ गई है टेक्निकली, मैं एक मिनट चेक कर लूँ। चलो काम तो चल जाएगा हमारा, ठीक है। तो ये हमारी बन गई डायग्राम। अब हमें सपोज दे दिया उन्होंने, कंक्लूजन दे दिया, ऑल, ये क्या हो रहा है, all trucks are buses, some rickshaw are buses, some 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 auto are no truck, ऐसे करके आपको कंक्लूजन मान लीजिए दे दिया। एक मिनट गाइस, एक मिनट, यस अब सही है, ठीक है। आपको पहली जो है कंक्लूजन में क्या दिखा रहा है, all trucks are buses, all trucks are buses. Truck और बस के बीच कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप है नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत। थोड़ा सा यार मेरी पैड जो है पेन पैड के बीच थोड़ी सी दिक्कत आ गई है, कोई बात नहीं, आप मेंटेन कर लेना, ठीक है। Some rickshaws are buses, some rickshaws are buses, some rickshaw क्या होंगे, बसेस होंगे। इसके बीच तो पहले ही इन्होंने बता दिया कि कोई भी बस रिक्शा नहीं होंगे, और रिक्शा से लेकर बस तक हमें हमें कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत। Some auto are not truck, some auto are no truck, Some auto are no truck, auto और ट्रक के बीच तो हमें दिया है सम ट्रक आर ऑटो, ठीक है, ये हमें पता लग रहा है, पर बट नेगेटिव सेंस का हमें कोई भी नहीं इन्होंने कुछ बताया है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। चलो हम सम देखते हैं, मुझे थोड़ा सा यार इसको देखना पड़ेगा, एक मिनट, सॉरी, यस अभी ये वर्क कर रहा है। तो चलें हम आगे चलते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। आप इन इस स्टेटमेंट को देखो और समझो और खुद ड्रॉ करने की कोशिश करो। क्या कह रहा है, नो पेजेस आर वाइट, कोई भी जो पेज है वाइट नहीं होगा। Only a few pages are green, only a few pages are green, इसमें से कुछ जो पेजेस हैं वो ग्रीन होंगे, कुछ तो पक्का ग्रीन होंगे और कुछ नहीं भी होंगे। जिसमें लिखा होता है ना ओनली अ फ्यू, ठीक है, उसका दो सेंस बनते हैं, some are and some not. ये है ओनली अ फ्यू में दो सेंस निकलते हैं, सम आर होंगे भी और कुछ नहीं भी होंगे, ये हमें पक्का कंफर्म होता है, ठीक है। कंक्लूजन क्या कह रहा है, ये हमारी डायग्राम है, ठीक है। कंक्लूजन क्या कह रहा है, some white being green is possibility, some white, कुछ जो वाइट हैं वो ग्रीन होंगे, कुछ जो वाइट हैं वो ग्रीन है, इसकी पॉसिबिलिटी है। पहले आप पॉसिबिलिटी को एक बार छोड़ो, आप सिंपल देखो, सम वाइट बीइंग ग्रीन, क्या सम वाइट ग्रीन है? हमें वाइट और ग्रीन के बीच में कोई भी डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, तो ये गलत है, ठीक है, आप मान के चलो ये गलत है। बट अगर उसने लिख दिया is a possibility, is a possibility, अगर हमारी स्टेटमेंट सिंपल में गलत है तो वो पॉसिबिलिटी में क्या हो जाएगी, बिल्कुल सही हो जाएगी, ठीक है। तो कंक्लूजन वन क्या है, बिल्कुल सही। आगे उसने कह दिया नो वाइट इज़ ग्रीन, कोई भी वाइट है, कोई भी, ए, वाइट ग्रीन नहीं होगा, ठीक है, ये जो ग्रीन है वो ग्रीन, ए, जो वाइट नहीं हो सकता। ग्रीन के और वाइट के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप हमें पहले ही मैंने बोल दिया कि नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगर आप देखिए, अगर आपने सिंपल ऐसा लिखा होता some white are green, no white is green, ऐसा पॉसिबिलिटी नहीं लिखा होता। तो ये इसका आंसर क्या है? गलत। और दूसरे का आंसर भी क्या है? गलत। ठीक है, आप इस केस में देखो, इसमें पहले की क्या पॉजिटिव सेंस निकल रही है ना, कि कुछ वाइट ग्रीन होंगे, कुछ जो वाइट हैं वो ग्रीन होंगे, ठीक है, पॉजिटिव सेंस है। नो वाइट इज़ ग्रीन, कहता है कोई भी वाइट ग्रीन नहीं होगा, इसमें क्या है? नेगेटिव सेंस, ठीक है। और इसके बेस देखो, इसमें भी वाइट है, इसमें भी वाइट, इसमें भी ग्रीन है, इसमें भी ग्रीन, और दोनों क्या है? आंसर गलत, ठीक है। इस केस में आप नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके बहुत काम आएगा। इस केस में क्या होता है, हम हमारा कंक्लूजन आइदर के फॉर्म में चला जाता है, आइदर वन फॉलोज और टू, आइदर वन और टू फॉलोज, ठीक है। इस केस में अगर आप में से इस इन दोनों में से एक भी स्टेटमेंट हमारा सही हो जाता, चाहे बेस सेम होते और दूसरा गलत हो जाता, तो वो दूसरा डेफिनेटली गलत होना था, फिर हम कहना था ओनली वन फॉलोज। जैसे इसमें लिखा है is a possibility, is a possibility, ठीक है, ये क्या हो जाता है सही और दूसरा क्या है गलत। इसमें हम आइदर का केस क्यों नहीं लगाएंगे, क्योंकि पहला ऑलरेडी सही हो चुका है। वो उसी केस में आइदर और वाला कंसेप्ट लगता है जब दोनों ही गलत हो, ठीक है, बेस सेम हो और दोनों ही गलत हो। तो इसमें क्या है, पहला सही और दूसरा गलत, ऑप्शन में क्या आ जाएगा, ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज। तो चलिए आगे चलते हैं। स्टेटमेंट टू क्या, टू क्या कह रहा है, some fresh are not fish, कुछ जो फ्रेश हैं, some fresh are not fish, इसमें से जो कुछ फ्रेश हैं वो फिश नहीं होंगे, ठीक है। आप भी साथ साथ डायग्राम ड्रॉ करते जाओ यार। Only a few fish are whale, only a few fish, इसमें से कुछ फिश जो हैं वेल होंगे और कुछ फिश वेल डेफिनेटली नहीं होंगे। Some fish are fresh, some fish are fresh, कोई हमें डायरेक्ट रिलेशनशिप दिया है फिश और फ्रेश के बीच में? नहीं ना। इसका एक ज़रूर फ्रेश और फिश के बीच में तो है डायरेक्ट रिलेशनशिप के कुछ जो फ्रेश हैं वो फिश होंगे और कुछ फिश जो कुछ फ्रेश फिश नहीं होंगे, but some fish are fresh होंगे कि नहीं? क्या लगता है आपको? बताओ बताओ बताओ। ये आंसर आपका सही हो जाएगा। क्यों सही हो जाएगा? क्योंकि इसने दिया है सम फिश आर, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, ये आपका गलत हो जाएगा, सॉरी, ये आपका गलत हो जाएगा क्योंकि इन दोनों में कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है। All whale being fresh is possibility, दूसरा कंक्लूजन देखो, all whale being fresh is possibility, all whale is being fresh. Whale और फ्रेश के बीच में कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, तो नहीं है तो इसका मतलब पॉसिबिलिटी क्या हो जाएगी, सही हो जाएगी, ठीक है, ओनली टू फॉलोज। चलो आगे, only a few pillows are cushion, ये आप बनाइए, only a few pillow are cushion, जो सम कशन है वो पिल्लो होंगे, सम पिल्लोज आर कशन होंगे और सम नहीं भी होंगे। Only a few covers are cushion, ये कशन था। Only a few covers are cushion, ये कवर है, ठीक है, इसका डायग्राम ऐसा बन जाएगा। All cushion being pillow is possibility, all cushion being pillow is possibility, yes possibility है तो बिल्कुल सही है। All cover being pillow, all cover being pillow is a possibility, सारा का सारा कवर पिल्लो हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी है, हाँ बिल्कुल है, ठीक है, बोथ फॉलोज। फोर्थ सम में देखो, only a few chains are ribbon, only a few chains are ribbon, ये चेन है, ओनली अ फ्यू चेन्स क्या है, ribbon. No chains are laces, no chain, कोई भी चेन लेसेस नहीं हो सकता। All ribbon being laces is a possibility, all ribbon, all ribbon being laces, all ribbon being laces is a possibility, yes possibility है, तो ये सही हो जाएगा। Some laces are not ribbon, कुछ लेसेस रिबन नहीं होंगे, हमें कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, गलत। Only one follows, only one follows, ठीक है। फिफ्थ देखो, a few cloak are quartz, a few cloak, a few cloak, इसने हमें ए फ्यू दिया है, ठीक है, ओनली अ फ्यू दिया होता तो हमें कंफर्म होता। ओनली अ फ्यू और ए फ्यू का में बहुत डिफरेंस है। ओनली अ फ्यू बताता है सम आर और सम नॉट, ए फ्यू बताता है ओनली सम, ठीक है, सम। इसने बोला है a few cloak are quartz, means some cloak हैं वो क्वार्ट्ज होंगे। नो क्वार्ट्ज इज वॉच, कोई भी क्वार्ट्ज वॉच नहीं होगी। A few watches are clock, a few watches are clock, ऐसा लिख सकते हैं हम।
A few watches are clock और कोई भी वॉच क्वार्ट्ज नहीं होगा। ये कंफर्म हमें डेफिनेटली दिया है। कंक्लूजन क्या कह रहा है? All clock are quartz, all clock are quartz. Quartz और क्लॉक में डायरेक्ट रिलेशनशिप बस इतना ही है सम का। ऑल का तो हमें डायरेक्ट नहीं दिया ना, तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। Some clocks are watches, some clocks are watches, बिल्कुल सही, ओनली टू, ओनली टू। ये मैंने आपको पांच सम यहाँ पर सॉल्व कर दिए हैं और पांच आपको मैं होमवर्क के लिए दे रहा हूँ, नोट कर लो, ठीक है। आपको घर में, घर में से ट्राई करना है और इसका आंसर मुझे कमेंट में दे देना है, ठीक है, या फिर आप ग्रुप में भी दे सकते हो। और आपको मैंने पीडीएफ शेयर कर दी है ग्रुप में, तो आप वहाँ से देख सकते हो और भी सम ट्राई कर सकते हो। और मैं टाइम टू टाइम आपको और भी सम देता रहूँगा रिलेटेड टू syllog। ये हमारा syllog एक से लेकर तीन लेक्चर तक ख़त्म हो जाएगा। वैसे मैंने आज आपको थोड़ा सा मॉडरेट लेवल कराया है, ठीक है। आप देखो, अगर आप मॉडरेट से शुरू करते हो तो आपको बेसिक ऐसा लगेगा, बस एक खेल लगेगा। अगर आप थोड़ा सा ऊपर से शुरू करते हो, बेसिक आपको मैंने दूसरी स्लाइड में बता दिया था, ठीक है, वो कैसे होता है। सम ऐसे, जैसे आपको सम दिया है तो सम का ऐसे डायग्राम बनता है, आल का दिया है आल ऐसे बनता है, ठीक है। तो बस ऐसे ही आपको डायग्राम ड्रॉ करते जाना है और सम तो देखते देखते सॉल्व हो जाएगा। आपका डायग्राम सही होना चाहिए तो आपका कंक्लूज़न फाइंड करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और आपका आंसर बिल्कुल सही होगा। तो अगले जो पांच सम है उनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ठीक है। आगे चलता हूँ, स्क्रीनशॉट लेते जाना, ठीक है। ये थे हमारे आज के सम। कैसे लगे ये वीडियो, कैसा लगा आपको ज़रूर बताना यार, ठीक है। फर्स्ट वीडियो है मेरा, और कमेंट करता कर देना अगर कोई सजेशन हो। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। टिल then मिलते हैं अगली वीडियो में। God bless you.